नमस्कार, आप मुझे देख रहे हैं MNS news live पर। देखते हैं आज के कुछ खास खबरें। कोरोना वायरस को बताया बहुत अधिक। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना वायरस के अपने आकलन को अधिक से बढ़ाकर बहुत अधिक कर दिया है। डब्ल्यू एच ओ के इमरजेंसी प्रोग्राम के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर माइक रायन के अनुसार माइक रायन के अनुसार यह ग्रह की हर सरकार के लिए वास्तविकता जांचने का समय है। सरकारें सरकारें सतर्क रहे। पूरी दुनिया में अस्सी हजार लोग कोरोना से संक्रमित हैं। वहीं कोरोना वायरस के चलते भारत ने साइप्रस में आयोजित निशानेबाजी विश्व कप में शामिल नहीं होने का फैसला किया है। भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ सरकार की सलाह पर चार से तेरह मार्च के बीच होने वाली इस निशानेबाजी प्रतियोगिता में शामिल नहीं होगा। वैसे साइप्रस में कोरोना वायरस के किसी भी मामले की पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन संदिग्ध मामलों को एहतियात के तौर पर निगरानी में रखा गया है। वहीं भारत सरकार ने चीनी पहलवानों को एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए वीजा जारी नहीं किया था। अगली खबर के मुताबिक तमिलनाडु में एक शख्स को कोरोना वायरस को लेकर अफवाह फैलाने के आरोप में किया गया अरेस्ट। इस अठारह वर्षीय शख्स ने कहा कि उसके दोस्त की चिकन की दुकान है और उसने आरोपी को मुफ्त में चिकन देने से इनकार कर दिया था। इसी के बाद आरोपी ने गुस्से में आकर व्हाट्सएप पर अफवाह फैलाना शुरू कर दिया कि चिकन खाने से उसका एक अन्य दोस्त बीमार हो गया और इससे कोरोना वायरस फैल रहा है। झूठी अफवाह से भारत में चिकन की बिक्री पचास प्रतिशत तक घट गई है। अब आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर एम एन एस हिंदी लिखे और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरें देख सकते हैं। लिंक, ट्विटर, हाइक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरें देख सकते हैं। आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल वक्त हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें देखने के लिए बने रहे MNS news live के साथ। नमस्कार।